नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको साधु और वैश्या की बहुत ही अच्छी कहानी सुना रहा हूँ। एक बहुत ही पहुँचे हुए अति वृद्ध साधु थे। वे एक जगह नहीं रुकते थे, जहाँ मन लगा वहीं धुनी भी लगा ली। वे घूमते घूमते एक नगर में पहुँचे। एक छायादार पेड़ के नीचे उन्होंने अपनी धुनी जमा ली थी। साधु की धुनी के सामने ही एक वैश्या का निवास था। उसके घर में लोगों का आना जाना लगा रहता था। साधु को पता नहीं क्या सूझी, जब वैश्या के घर कोई पुरुष जाता तब भी एक छोटा पत्थर अपनी धुनी के बगल में रख देते। इस तरह कुछ ही समय में पत्थरों का ढेर लग गया। एक दिन घर से बाहर निकलती हुई वैश्या को साधु ने टोका और अपने पास बुलाकर कहा, पापिन, देख अपने बुरे कर्मों का यह पहाड़। अरे दुष्ट, तूने इतने पुरुषों को भ्रष्ट किया है जितने इस ढेर में पत्थर हैं, तू तो नरक की भोगी होगी। वैश्या भय से कांपते हुए रोने लगी। साधु के सामने पृथ्वी पर सिर रखकर गिड़गिड़ाते हुए बोली, महाराज, मेरे पापों से उद्धार का मार्ग बताएँ, मैं अक्षरतः उसका पालन करूँगी। साधु अत्यंत क्रोधित स्वर में बोले, तेरा उद्धार तो हो ही नहीं सकता, यहाँ से अभी चली जा। तेरा मुख देखने के कारण मुझे आज उपवास करके प्रायश्चित करना पड़ेगा। वैश्या दुखित हृदय के साथ वहाँ से चली गई। अब दिन प्रतिदिन उसे अपने बुरे कर्मों का प्रायश्चित हो रहा था। वह निरंतर प्रार्थना करती थी कि उसके पापों के लिए ईश्वर उसे क्षमा करे। इसी पश्चाताप में एक दिन उसके प्राण निकल गए। उसी समय साधु की भी आयु पूरी हो रही थी। उन्होंने देखा कि हाथ में पास लिए यमदूत उसके पास आ खड़े हुए। साधु ने डांट कर पूछा, कौन हो तुम? तुम सब यहाँ क्यों आए हो? यमदूत ने कहा, हम तो धर्मराज के दूत हैं, आपको लेने आए हैं। आपका प्रस्थान का समय हो गया है। साधु ने पूछा, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? यमदूतों ने कहा कि वे साधु को नरक ले जाने के लिए आए हैं, वहाँ उनके कर्मों का हिसाब किताब होगा। साधु ने दूतों से कहा, तुमसे शायद बड़ी भूल हुई है। मैं तो बचपन से ही ईश्वर भक्ति में लीन हूँ तथा मुझ द्वारा गलती से भी कोई बुरा कर्म नहीं हुआ है। विचार करो, हो सकता है पड़ोस में रहने वाली वैश्या को लेने के लिए तुमको भेजा होगा। दूत बोले, हमसे कोई भूल नहीं हुई है, वह वैश्या तो पहले ही वैकुंठ पहुँच चुकी है। आपने बहुत तपस्या की है, परंतु वैश्या के पापों की गिनती करते हुए आप निरंतर पाप चिंतन ही तो किया करते थे और इस मृत्यु के काल में भी आप पाप चिंतन ही तो कर रहे थे। अतः आपको अब नरक की तरफ ही प्रस्थान करना है। आपके पाप पुण्यों का निर्धारण यमराज करेंगे। साधु के बस की अब बात भी नहीं थी, उन्हें यमदूत अपने पास में बांध कर ले गए। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि दूसरों की हमेशा बुराई नहीं तलाशनी चाहिए, अतः अपने आप पर ध्यान देना चाहिए। यदि कुछ बुराई दिखाई भी देती है तो सामने वाले को सुमार्ग में लाने का प्रयास अवश्य करना चाहिए।
उस साधु ने वैश्या के पापों की गिनती की। इसी के कारण उसे नरक में जाना पड़ा और वैश्या ने पूरे जीवन भर भगवान से पश्चाताप किया तो उसे वैकुंठ लोक की प्राप्ति हुई। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह कहानी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में घंटी के बटन को ज़रूर दबाएँ। जय श्री कृष्ण।